Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। Simran, Jeet और Veer अपनी मनपसंद खाने की चीजें लाने के लिए Manjit Paaji की दुकान पर गए। आइए देखें उनमें से हर एक ने क्या खरीदा और किसका थैला सबसे भारी निकला। सुनते हैं कहानी छुट्टियों की पहली दावत। Original story Sweet Sunday by Pratham Books. कहानी लिखी है Geetha Rao, चित्रांकन Sanika Phawde, हिंदी में अनुवाद Veena Sharma. कहानी का वाचन Asawari Doshi. छुट्टियों का पहला दिन है। माँ आवाज देकर Simran, Jeet और Veer को बुलाती है और उन्हें मज़ेदार चीज़ें खिलाने की अपनी योजना के बारे में बताती है। वो कहती है, Manjit Paaji की दुकान पर जाओ और अपनी मनपसंद दो-दो चीज़ें खरीद लाओ। तीनों भाई बहनों को ये सुनकर तो मज़ा आ गया और दोपहर का खाना खाने के बाद वे मिठाई की दुकान की तरफ निकल पड़े। Simran ने फिरनी चुनी, Jeet ने तोशे और Veer ने जलेबी। Manjit Paaji मिठाइयाँ तौलते हैं। बच्चे उन्हें मिठाइयाँ तौलकर डिब्बों में रखते हुए देखते हैं। उन्होंने कहा, जलेबी का वजन 200 ग्राम, फिरनी का वजन 250 ग्राम और तोशे का वजन 500 ग्राम है। माँ ने कहा था हम दो-दो चीजें ले सकते हैं, Simran बोली। Simran ने समोसे खरीदे, Jeet ने मठरी और Veer ने कचौड़ियाँ। इस बार Manjit Paaji ने namkeen चीजों को तौला। उन्होंने बच्चों को बताया कि समोसों का वजन 500 ग्राम है, मठरियों का वजन भी 500 ग्राम है और कचौड़ियों का वजन 300 ग्राम है। वे घर को चले। घर पहुंचकर माँ ने पूछा कि उन्होंने क्या-क्या खरीदा। बच्चों ने बताया कि सबने दो अलग-अलग मीठी और namkeen चीजें खरीदी है। Jeet की चीजों का वजन तोशे 500 ग्राम और मठरी 500 ग्राम यानी कि 1 किलो है। Simran की चीजों का वजन फिरनी 250 ग्राम और समोसे 500 ग्राम यानी कि 750 ग्राम है। और Veer की चीजों का वजन जलेबी 200 ग्राम और कचौड़ियाँ 300 ग्राम यानी कि 500 ग्राम है। सभी मजे से खाने बैठते हैं। छुट्टियों की शुरुआत वाकई मजेदार रही। तो आप सबकी गर्मी की छुट्टियां कैसे रही मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और booksthatspeak पर ऐसी और अलग-अलग कहानियां सुनने के लिए ज़रूर आइएगा YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।